नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल viralvideos में। तो आज हम एक टेक्निकल इंडिकेटर के बारे में जानेंगे जिसका इंट्राडे में मैं यूज़ करता हूँ और इसकी जो आप कह लीजिए कि एक्यूरेसी है 90% से ऊपर है। अगर आप इसके सभी रूल्स को सही से फॉलो करेंगे तो बहुत सिंपल हो जाती है आपके लिए इंट्राडे ट्रेडिंग और आपको सिर्फ सही स्टॉक का चयन करना है। और सही स्टॉक का मेरा क्या मतलब है वो आपको वीडियो में आगे समझाऊंगा। तो आप अगर सही स्टॉक को सही रूल्स के साथ फॉलो करोगे तो आपकी एक्यूरेसी 90% से ऊपर रहेगी। जैसा कि आप जानते हो, इस चैनल पे मैंने पहले भी काफ़ी सारे इंडिकेटर्स के बारे में आपको बताया है। तो मैं आपको जो भी इंडिकेटर बताता हूँ मैं उन्हीं के बारे में बताता हूँ जिनको मैं खुद यूज़ करता हूँ और उसमें मैं आपको वो सब रूल्स बताता हूँ जिसके कारण से मेरे को नेगेटिव सिग्नल्स या फॉल्स सिग्नल नहीं मिलता। तो क्योंकि मैं खुद ट्रेड करता हूँ तो मैं आपको ये सब चीज़ें बता सकता हूँ। मैं आपको इस चैनल पे कभी भी थियोरिटिकल नहीं बताता, मैं आपको हमेशा प्रैक्टिकल बातें बताता हूँ जिसकी मदद से आप ट्रेडिंग जब भी करोगे आप मुनाफे में जाओगे। तो इन सब रूल्स को आपको हमेशा ध्यान रखना कि अच्छे से फॉलो कीजिए। और अगर आपको इन रूल्स को फॉलो करने का किसी तरह की परेशानी आ रही है तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा। उसके अलावा आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहाँ से आप अगर कोई भी डाउट है या कोई भी आपको लर्निंग रिलेटेड टॉपिक है जिस पे आप चाहते हैं कोई डिस्कशन हो या वीडियो आए तो वो भी आप कर सकते हैं। तो ये वीडियो सिर्फ लर्निंग पर्पज़ के लिए है, इसमें मेरा कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है और अगर कोई भी आपको प्रॉफिट एंड लॉस होता है तो मेरा चैनल उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा। और उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो आज जिस इंडिकेटर को हम यूज़ करेंगे उसका नाम है VWAP, यानी volume weighted average price. तो इसको यूज़ करने का मेरा जो तरीका है वो काफ़ी अलग है और उसके बारे में हम समझेंगे, लेकिन पहले समझते हैं कि ये इंडिकेटर है क्या और इसके बेनिफिट्स क्या हैं बाकी इंडिकेटर्स के ऊपर। तो अभी तक हमने काफ़ी सारे इंडिकेटर्स के बारे में जाना, लेकिन हमने देखा कि वो जो इंडिकेटर्स थे हमारे को सिर्फ जो ट्रेड का कॉल देते थे बाय सेल का, वो सिर्फ प्राइस के डिपेंडेंसी पे देते थे, ट्रेंड को देख के देते थे, मोमेंटम को देख के देते थे, लेकिन वॉल्यूम को नहीं अकाउंट करते थे। वॉल्यूम एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है ट्रेडिंग के लिए और वॉल्यूम से अच्छा कोई भी इंडिकेटर है नहीं। अगर आप वॉल्यूम को सही से पढ़ना सीख जाओ तो आपको किसी इंडिकेटर को देखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये इंडिकेटर वॉल्यूम को अकाउंट करता है उस चीज़ के साथ, तो ये काफ़ी अच्छा इंडिकेटर है और इसको समझते हैं कि ये होता कैसे है। तो VWAP क्या कहता है हमारे को, ये है कि किस प्राइस पे हमारे को बाय या इसमें सेल की कॉल लेनी चाहिए, यानी किस पॉइंट पे हमारे में इस जो स्टॉक का प्राइस चल रहा है डिमांड आ रही है या फिर उसमें सप्लाई आ रही है। तो अगर मान लीजिए किसी स्टॉक का प्राइस 100 रुपये है और उसको 10 लोग वहाँ पे ख़रीदने के लिए बैठे हैं, तो वहाँ पे क्वांटिटी ट्रेडेड हो गई 1000 रुपये की। उसके अलावा जब उसका प्राइस बढ़ के 100 से हो गया 150 और वहाँ पे आ गए 20 लोग उसको ख़रीदने के लिए, तो क्वांटिटी ट्रेडेड हो गई 3000। तो हमको क्या करना है, 3000 और 1000 4000 हो गया, उसको डिवाइड बाय 30 कर देंगे तो 133.33, यानी एक 133.33 ऐसा इसका प्राइस है जिस पे इसमें एक एवरेज प्राइस है जिसमें इसमें बाइंग जनरेट हो रही है वॉल्यूम के आधार पे। तो अगर हमारे को ये स्टॉक 133 के ऊपर मिलता है तो यानी ये महंगा है, और 133 के नीचे मिलता है तो यानी ये एक अच्छा स्टॉक है बाइंग करने के लिए। लेकिन इसको चार्ट्स पे कैसे देखते हैं, इसको कैसे ट्रेडिंग के लिए यूज़ करते हैं, उसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो देखते हैं कैसे इसको हम यूज़ करते हैं। तो देखेंगे कि आप ये मैंने आपके सामने VWAP already plot कर दिया है। ये इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे है, आप किसी भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे जाएंगे, आपको सिर्फ VWAP या वेटेड Volume average price लिखना है तो वो आ जाएगा। तो ये ब्लू कलर की लाइन जो है ये VWAP है। तो हमारे को दिख रहा होगा कि स्टॉक का प्राइस जो है इसके जिस जो स्टॉक की प्राइस है उसकी टेंडेंसी है कि इसी के ऊपर वो सपोर्ट ले रहा है, या इसको नीचे की तरफ भी अगर वो तोड़ता है तो वापस वो इसके आसपास आता है। तो किसी भी moving average की तरह स्टॉक के प्राइस की टेंडेंसी होती है अपनी moving average के पास आने की। तो स्टॉक का जो प्राइस है या फिर वो इसके पास जाएगा एवरेज के पास, या फिर ये जो लाइन है वो स्टॉक के प्राइस के पास जाएगी, लेकिन इन दोनों को मिलना होता है। तो इसको हम ट्रेडिंग के लिए कैसे यूज़ कर सकते हैं? इसको ट्रेडिंग के लिए देखो, अगर हमें यूज़ करना है तो एक तो हमारे को दिख रहा होगा कि काफ़ी सारे यहाँ पे कैंडल्स जो है रेड ग्रीन रेड ग्रीन है, तो नॉइस बहुत ज़्यादा है। तो नॉइस को कट करने के लिए मैंने आपको heiken Ashi का मेथड बताया था। heiken Ashi candle sticks कर लेंगे हम यहाँ पे। तो सबसे पहला स्टेप है आप heiken Ashi candle sticks chart खोल लीजिए। अब आप देखोगे कि नॉइस काफ़ी कम हो गई है, ऊपर लगभग सारी ग्रीन कैंडल्स आ रही है, नीचे आने टाइम सारी रेड कैंडल्स आ रही है। ऐसे ही इधर नीचे जाने टाइम सारी रेड कैंडल्स है, ऊपर जाने टाइम सारी ग्रीन कैंडल्स है। तो heiken Ashi का यही बेनिफिट होता है कि नॉइस को कट कर देता है। तो heiken Ashi पे एक डेडिकेटेड वीडियो है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप जाके देख सकते हैं। तो heiken Ashi और VWAP अगर हम इन दोनों को सही से यूज़ करें तो हमारे को काफ़ी अच्छे इसमें सिग्नल्स मिलते हैं। तो देखते हैं कि कैसे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो सिंपल है, हमारे को heiken Ashi का रूल याद रखना है और VWAP का रूल साथ में उसमें ऐड कर देना है। तो heiken Ashi हमारे को ये कहता था कि अगर कोई ग्रीन कैंडल जिसकी नीचे की तरफ कोई विक नहीं है वो बन रही है, यानी एक स्ट्रॉन्ग heiken Ashi पे बुलिश कैंडल बन रही है, तो हमारे को बाय करना होता है। हम उसको साथ में अपने फॉल सिग्नल को ओवरकम करने के लिए VWAP को यूज़ करते हैं। तो जब भी हमारे को कोई ग्रीन कैंडल heiken Ashi पे VWAP के ऊपर जाते हुए दिखे, जैसे कि ये वाली कैंडल, तो हमारे को उस पॉइंट पे स्टॉक को बाय कर लेना है। और हमारे को एग्जिट कब करना है? हमारे को एग्जिट करना है जब हमारे को heiken Ashi पे सेल सिग्नल मिले, जैसे कि इस कैंडल पे मिला, जो कि मैंने आपको बताया था heiken Ashi वाले वीडियो में भी, कोई आपको डोजी या फिर कोई हैमर जैसी प्राइस रिवर्सल कैंडल मिल जाए तो आपको एग्जिट करना है। तो अगर आपने यहाँ पे एंट्री ली होती तो आपने heiken Ashi और इसके हिसाब से यहाँ पे एग्जिट कर दिया होता। उसी तरह आपने दोबारा एंट्री ली होती इस पॉइंट पे, ग्रीन कलर की आपको एक कैंडल दिखेगी, ये एक अच्छी बाय सिग्नल था। तो आपने अगर यहाँ पे बाय किया होता तो आपने एग्जिट किया होता कहीं ना कहीं इस कैंडल पे, क्योंकि यहाँ पे आपको कंटिन्यूसली सेल कॉल्स मिल रही थी। ठीक है, तो इंट्राडे में इसको यूज़ करना इतना आसान है। और ये मैं अभी पाँच मिनट के चार्ट पे हूँ। अगर आपको और अपने सिग्नल को एक्यूरेट करना है तो आप इसके साथ में STOCHASTIC RSI को यूज़ कर सकते हो। heiken Ashi वाले में मैंने आपको heiken Ashi और STOCHASTIC को बताया था। अगर आप VWAP को साथ में डाल दोगे तो आपके गलत होने के चांसेस ना के बराबर हैं। तो आप देख, हम देखते हैं कि कैसे हम इसको साथ में इसके साथ यूज़ कर सकते हैं। तो हम देखेंगे कि यहाँ पे हमारे को दिखाई दिया जब इसी पॉइंट पे कि जो ये VWAP भी हमारे को सेल सिग्नल दे रहा था और हमारा जो heiken Ashi candle sticks का नेचर है वो भी यहाँ पे जो है सेल सिग्नल दे रहा था और RSI भी जो है ओवर सोल्ड में था, सॉरी ओवर बॉट में था, तो हमारे को एग्जिट कर जाना चाहिए था। तो अगर हम यहाँ पे देखें फिर से एक बार, तो यहाँ पे भी हमारे को एक बाय कॉल मिला, ठीक है। तो हमारे को एग्जिट कहाँ पे करना चाहिए था? हमारे को एग्जिट करना था जब हमारे को यहाँ पे ये जो STOCHASTIC RSI है उसने सेल सिग्नल दिया, यहाँ पे रेड कैंडल बनी, तो हमने एंट्री ली होती लगभग लगभग इस कैंडल पे, यानी लगभग लगभग हमारा रेट होता 488 के आसपास, और हम एग्जिट किए होते इस पॉइंट पे लगभग लगभग 491, तो हमारे को 3 से 4 रुपये का प्रॉफिट मिल गया होता। तो आप इसको बैक टेस्टिंग करोगे तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा, हर एक स्टॉक के लिए अच्छा काम करता है। और जो लोग nifty में ट्रेड करते हैं उनके लिए भी ये काफ़ी अच्छा है। हम nifty में चल के देखते हैं इसको ये कैसा काम करता है। तो आज का ही मैंने चार्ट खोल रखा है nifty का, तो आज मैंने इसमें nifty के में चार्ट में इसको यूज़ करके मैंने आज अच्छा प्रॉफिट कमाया इंट्राडे। आपको मैं दिखाता हूँ कैसे। तो हम देखेंगे कि शुरू में तो जो nifty के 15 से 20 मिनट आधा एक घंटा होता है हमारे को इग्नोर करना होता है, हमारे को डाटा इकट्ठा करना होता है। तो मैंने इस सेल सिग्नल को कंसिडर नहीं किया, लेकिन मैंने इस सेल सिग्नल पर nifty को सेल किया जब ये heiken Ashi की पूरी कैंडलस्टिक VWAP के नीचे बन गई, ठीक है। और उसके बाद मैं अपने ट्रेड में बना रहा और मैंने अपने ट्रेड से एग्जिट किया इस पॉइंट पे जब ये मेरे को यहाँ पे प्राइस रिवर्सल कैंडलस्टिक्स बन रही थी। और साथ में अगर मैं यहाँ पे STOCHASTIC आपको दिखाऊं तो STOCHASTIC ने भी इसी एरिया के अंदर नीचे से ऊपर आ रहा था, तो मेरे को एग्जिट सिग्नल दिया, तो मैं यहाँ पे एग्जिट किया। तो यानी मैंने nifty में आज अगर इसके जरिए ट्रेड किया तो 9000 के आसपास मैंने सेल किया और मैंने बाय किया 8900 के आसपास, तो 100 पॉइंट का मुनाफा मैंने इंट्राडे में कमाया। उसके अलावा अगर आपको इसको पोजिशनली यूज़ करना है, यानी आप थोड़े लंबी अवधि तक अपने ट्रेड को कैरी करना चाहते हो, तो आपके लिए सिंपल है, आप अपने ट्रेड में बने रह सकते हो जब तक कि जो प्राइस है VWAP को नीचे की तरफ ना काट दे। यानी अब आपको heiken Ashi को और VWAP को ही देखना है सिर्फ। जैसा कि आपको मैं यहाँ पे दिखाऊंगा, आपने अगर यहाँ पे अगर मान लीजिए बाय किया जब एक पूरी कैंडलस्टिक VWAP के ऊपर बन गई, तो आपने किसी भी सेल सिग्नल को कंसिडर नहीं करना। अगर आप पोजिशनल कर रहे हो, आपको सेल करना है जब कोई कैंडल VWAP को टेस्ट करती है रेड कैंडल या नीचे की तरफ काट देती है। तो हम देखेंगे कि यहाँ पे इसको टेस्ट किया लेकिन नीचे की तरफ नहीं काटा, तो हम अपने कॉल ट्रेड में बने रहते। उसके बाद दोबारा टेस्टिंग हुई लेकिन वो वापस ऊपर चला गया प्राइस, तो हम अपने ट्रेड में बने रहते। उसके बाद हमारे को हम देख सकते हैं कि काफ़ी एक अच्छा मुनाफा मिल गया होता और हम एग्जिट किए होते यहाँ पे जब दो लगातार कैंडल्स heiken Ashi की इसके नीचे बन गई और यहाँ पे हमारे को एक कंफर्मेशन मिली होती। तो अगर हमने पोजिशनली अपने ट्रेड को कैरी किया होता nifty में तो हमारे को 8870 पे हमने अगर बाय किया होता है लगभग 8900 पे, तो हम एग्जिट किए होते 9200 के आसपास, तो काफ़ी अच्छा मुनाफा हो गया होता। उसी तरह अगर हम यहाँ से एक सेल कॉल ले लेते इसी पॉइंट पे, तो आप देखोगे कि यहाँ पे अगर आपने सेल किया होता तो इसने इसको टेस्ट किया लेकिन तोड़ा नहीं, तो हम अपने ट्रेड में बने रहते। उसके बाद इसने वापस इसको टेस्ट करने की कोशिश की लेकिन अपने हम अपने ट्रेड में बने रहते क्योंकि इसने इसको तोड़ा नहीं। हम अपने ट्रेड से एग्जिट करते कहीं ना कहीं यहाँ पे, तो हम देखेंगे कि हमारे को यहाँ पे इसने सेलिंग करवाई थी नाइन टू फाइव ज़ीरो के आसपास और हमारे को इसने एग्जिट कराया पोजिशनल ट्रेड से नाइन वन नाइन फाइव के आसपास। तो लगभग लगभग साठ पॉइंट का मुनाफा आया। लेकिन आप देखो कि इस ट्रेड स्ट्रेटजी से आपको लॉस बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि आपको सेल सिग्नल जो भी मिलेगा वो या तो आपके नियर प्राइस पे मिलेगा या फिर आपको उससे थोड़ा सा प्रॉफिट लेने के बाद ही मिलेगा। तो आपको अपनी स्मार्टनेस दिखानी है, आपको ट्रेडिंग में जो कैंडल स्टिक्स बन रही है उसको साथ में सपोर्ट रेजिस्टेंस को साथ में STOCHASTIC RSI को अगर आप यूज़ करोगे तो आपको गलत होने के चांस बहुत कम है इसके ज़रिए। तो आप इसको और बैक टेस्टिंग करके एक बार हम देखते हैं फिर भी। तो आप इसको बैक टेस्टिंग कीजिए, आप इसको खुद देखिए कैसा आपको रिजल्ट मिलता है, आपको इसके ज़रिए डेफिनेटली बहुत अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। तो हम यहाँ पे भी देख सकते हैं कि हमारे को इधर एक इसने बाय कॉल दिया जब पूरी एक heiken Ashi की कैंडल्स इसके ऊपर बनने लग गई। अगर हमने यहाँ पे एक बाय कॉल लिया होता तो हमारे को पहला सेल सिग्नल मिला था कहीं ना कहीं, अगर हम STOCHASTIC को नीचे लगा लें तो हमारे को पहला सेल सिग्नल मिला था कहीं ना कहीं यहाँ पे इस पॉइंट पे, जब हमारे को इसने कैंडल स्टिक्स पे भी एग्जिट कॉल दिया और इसमें हमारे को STOCHASTIC ने भी एग्जिट सिग्नल दिया। लेकिन अगर हम पोजिशनल करते और हम अपने ट्रेड में बने रहते तो आप देखोगे कि इसने इसको टेस्ट किया यहाँ पे दो दफ़ा, तो आप एग्जिट किए होते कहीं ना कहीं यहाँ पे, तो आपको प्रॉफिट आया होता लगभग लगभग आपने एट्टी फाइव हंड्रेड के आसपास बाइंग किया होता और आपने एग्जिट किया होता एट्टी सेवन हंड्रेड के आसपास, तो दो सौ पॉइंट से ऊपर का आपको मुनाफा मिल गया होता। उसके बाद जब दोबारा यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनी तो आपने दोबारा यहाँ पे एंट्री ले ली होती और आप एग्जिट किए होते जब आपको यहाँ पे आगे सेल सिग्नल मिला इस कैंडल के आसपास, तो इस कैंडल पे आपने एग्जिट किया होता। तो यहाँ पे भी आपको आप देख सकते हो कि एट्टी सेवन हंड्रेड पे आपने बाइंग किया होता तो आप एटी नाइन हंड्रेड के आसपास एग्जिट किया होता, तो आपको यहाँ पे भी एक अच्छा प्रॉफिट आ गया होता। उसके अलावा अगर आपने इस कैंडल पे सेल किया होता, इस वाली कैंडल पे आपने सेल किया होता तो लगभग आपकी सेलिंग कॉस्ट होती है एटी नाइन हंड्रेड के आसपास, आप देख सकते हो। तो आप अपने ट्रेड में बने रहते और आप चाहते तो कैंडल स्टिक्स को देख के यहाँ पे एग्जिट कर जाते, मगर अगर आप कैंडल स्टिक को नहीं देखते और आप पोजिशनल करते तो आप एग्जिट करते इस पॉइंट पे जब आपको दो कैंडल्स लगभग heiken Ashi पे यहाँ पे इसके ऊपर आती हुई दिख गई। तो आपने एटी नाइन हंड्रेड पे एंट्री ली थी तो आपको एग्जिट करने का मौका फिर भी उसी रेट पे या उससे थोड़ा नीचे मिल जाता। तो आप देखोगे इसके ज़रिए आपको लॉस होने का चांस बहुत कम है, क्योंकि यहाँ पे Volume साथ में अकाउंट हो रखा है और आपको demand सप्लाई की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो खुद ही इस इंडिकेटर ने अकाउंट कर दिया है। तो अगर आप स्मार्ट, स्मार्ट हो गए तो आप यहीं पे एग्जिट कर जाओगे अच्छे प्रॉफिट के साथ, और अगर आपको पोजिशनल करना होगा तो आपको तब भी या तो प्रॉफिट में एग्जिट कराएगा या इंडिकेटर, या फिर आपको लॉस नहीं होने देगा। तो वही इंडिकेटर कामयाब है जो आपको एट्टी परसेंट एक्यूरेसी से ट्रेड दे और अच्छे प्रॉफिट वाले ट्रेड दे, यानी फॉल्स सिग्नल कम दे। तो अगर आप STOCHASTIC को, heiken Ashi को VWAP के साथ यूज़ करोगे तो ये टेक्निक मैंने खुद डेवलप करी है, आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगी और इसके ज़रिए आपको काफ़ी अच्छा मुनाफा होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.